दोस्तो 90 के दसक की फिल्मों में अपने दमदार एक्टिंग, एक्सप्रेशन और अपने लुक से दर्सकों को दिवाना बनाने वाले अभिनिताओं को तो आप जानते ही होंगे जो अपनी फिल्मों में अपनी दमदार एक्टिंग और अपने एक्सप्रेशन और अपने एक्शन भरे अंदाद से दर्सकों को दिवाना बना देते थे जिसकी वज़े से आज भी दर्सक 90 के दसक में नजर आए अभिनीता को काफी जादा पसंद करते हैं और उनकी तारीफ करते हुए नहीं ठकते हैं लेकिन दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको इन अभी नीताओं के बारे में नहीं बलकि 90 के दसक में नजर आने वाले दमदार अभी नीताओं की रियल लाइफ डॉर्टर से रूबरू करवाएंगे जो इन ही की तरह अपनी प्रोफेसनल लाइफ में काफी सक्से होता है अभी नीता अनिल कपूर का जिन्होंने 90 के दसक में लाडला और विरासत जैसी कई सूपर हिट फिल्में दी हैं पर अगर बात करें इनकी रियल लाइफ बेटी के बारे में तो आपको बता दे इनकी दो बेटियां हैं जिनका नाम सोनम कपूर और रिया कपूर है इ बात ही आपको बता दे कि ये अपनी दोनों ही बेटियों से बेहत प्यार करते हैं और इनकी दोनों बेटियां भी अपने पापा के साथ काफी अच्छा बॉंड सेयर करती हैं नमबर दो गोविंदा अब बात करते हैं 90 के दसक के हैंसम एंड टैलेंटेड अभी नेता गोव बात करें अभी नीता गोविंदा की रियल लाइट बेटी के बारे में तो इनकी बेटी का नाम तीना अहूजा है जो कि प्रफेशन से एक्ट्रेस हैं और इनकी बेटी दिखने में काफी जादा खूबसूरत और स्टैलिस दिखाई देती हैं साथ ही आपको बता दे कि दौ बॉर्डर, मोहरा और दिलवाले जैसे कई सूपर हिट फिल्मों में अपनी दमदार एक्टिंग से दर्सकों को दिवाना बनाया था पर अगर बात करें अभी नीता सुनील सेटी की रियल लाइफ डॉर्टर के बारे में तो बता दे इनकी बेटी का नाम अथिया सेटी है ज उनके साथ काफी अच्छा पॉंड सेयर करती है नंबर फोर अक्षे कुमार इस लिस्ट की आखरी करी में बात करते हैं बॉलिवुड इंडस्ट्री के खिलारी कुमार यानि की अभी नीता अक्षे कुमार के बारे में जिन्होंने नब्बे के दसक में बॉलिवुड इंडस इस लिस्ट्री में सौगंध, खिलारी और संगहर्स जैसी फिल्मों में अपने दमदार एक्टिंग से दर्सकों को दिवाना बना दिया था वहीं अगर बात करें अभी नीता अक्षे कुमार की रियल लाइफ बेटी के बारे में तो बता दे इनकी रियल लाइफ बेटी का नाम नितारा कुमार है जो कि अभी 10 साल की है और इनकी बेटी दिखने में काफी जादा क्योट और खुबसूरत नजर आती है और फिलहाल अभी इनकी बेटी अपनी पढ़ाई करने में बीजी है जिनसे अक्षे कुमार बेहत प्यार करते हैं तो वहीं नितारा भी अपने पापा के काफी क्लोज है और अपने पापा के साथ खुमोज मस्ती करती है तो दोस्तों आप नब्बे के दसक के इन अभी निताओं की रियल लाइफ बेटी के बारे में जानकर क्या कहना चाहेंगे आप हमें अपनी राइ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताए